सर्दियों के मौसम में गुड़ खाना सबको अच्छा लगता है, स्पेशली गुड़ की खीर भी बहुत पसंद की जाती है। अक्सर गुड़ की खीर बनाते समय लोग शिकायत करते हैं कि जैसे ही हम गुड़ ऐड करते हैं खीर में तो दूध हमारा पूरी तरह से फट जाता है। लेकिन इस रेसिपी को देखने के बाद आपकी गुड़ की खीर कभी नहीं फटेगी और वो काफ़ी क्रीमी मलाईदार बन के तैयार होगी। तो इस रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिए और सारे टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करने के बाद इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, आपकी गुड़ की खीर बहुत ही लाजवाब बनेगी। तो रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आइए देखते हैं ये कैसे बनता है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम गुड़ का घोल बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप गुड़ ले लिया है। एक लीटर दूध की मैं खीर बना रही हूँ तो गुड़ की मिठास थोड़ी सी ज़्यादा लगती है, तो इसके लिए आधा कप मैंने गुड़ का इस्तेमाल किया है। जितना हम गुड़ ले रहे हैं उसका आधा पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक चौथाई कप पानी डाल दिया मैंने। गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पे तब तक पकाइए जब तक कि गुड़ पूरी तरह से मेल्ट ना हो जाए। तो इस तरह से मिक्स कर लेंगे इसे। जब भी आप गुड़ की खीर बनाते हैं तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि गुड़ का घोल बना के साइड में रख देना है, जिससे कि वो पूरी तरह से ठंडी हो जाए। तो यहाँ पे देखिए जो बड़े टुकड़े हैं उन्हें तोड़ते हुए अच्छी तरह से डिसॉल्व कर लिया मैंने। हार्डली आपको तीन से चार मिनट लगेगा इसे पकाने में। तो यहाँ पे देखिए अच्छी तरह से गुड़ घुल चुका है पानी में। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी, और इसे साइड में रख देते हैं ताकि ये पूरी तरह से ठंडी हो जाए। अब हम खीर बनाना शुरू करेंगे, जिसके लिए यहाँ पे मैंने एक बर्तन में एक लीटर फुल क्रीम मिल्क लिया है। फुल क्रीम दूध ऐड करने से खीर अच्छी बनती है। जैसे ही दूध में बॉयल आ जाएगा हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और उसके बाद हम इसमें चावल ऐड करेंगे। तो इससे पहले एक बार इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो मिलाने के बाद यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप सोक किया हुआ चावल लिया है। तो यहाँ पे मैंने बासमती चावल का इस्तेमाल किया है। इसे पंद्रह मिनट के लिए सोक किया, उसके बाद मैंने इसे हाथों से ही तोड़ लिया इस तरह से। अगर आपके पास छोटे दाने का चावल है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो स्पेसिफिक खीर बनाने के लिए होती है। यहाँ पे चावल ऐड कर देंगे। एक लीटर दूध के लिए यहाँ पे मैंने soaked basmati rice one fourth cup लिया है। रेशियो बिल्कुल परफेक्ट रहता है। अब इसे अच्छी तरह से मिलाते हुए हमें पकाना है दस से बारह मिनट के लिए। इतने में चावल पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो ध्यान ये रखना है आपको कि इसे लगातार चलाइए, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाता है। तो साइड से भी हम इसे स्क्रैच करते हुए पका लेंगे ताकि खीर काफ़ी गाढ़ी और मलाईदार बने। तो लगभग दस मिनट हो गए इसे पकाते हुए और यहाँ पे आप चावल देख सकते हैं ये सॉफ्ट हो चुके हैं, साइज़ में ये डबल हो चुके हैं। ये देखिए, तो चावल तो हमारा पूरी तरह से पक चुका है। तो अब हम फ्लेवर के लिए यहाँ पे ऐड करेंगे इलायची का पाउडर। तो बिल्कुल एक पिंच ऐड कीजिए। और अब हमें दूध की क्वांटिटी को कम करना है, तो लो फ्लेम पे ही इसे चलाते हुए पकाएंगे ताकि दूध कम रह जाए। तो यहाँ पे धीरे धीरे ये गाढ़ा होते जा रहा है। तो लगभग पंद्रह मिनट हो चुका है इसे पकाते हुए और यहाँ पे आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए।
होने के बाद ये खीर काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी, तो ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे पूरी तरह से ठंडा होने के बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे। तो लगभग आधे घंटे के बाद मैंने इसे चेक किया तो ये देखिए गाढ़ी क्रीमी मलाईदार खीर बनके तैयार है और ये पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है। तो ये दूसरा टिप है कि यहाँ पे आपको मेक श्योर करना है कि खीर अच्छी तरह से ठंडी हो जाए, उसके बाद आप इसमें गुड़ का सिरप ऐड कीजिए जो सबसे पहले हमने तैयार करके रखा था। इस स्टेज पे आप इसे छान भी सकते हैं क्योंकि कभी-कभी गुड़ में इम्प्योरिटीज़ रहती हैं, तो मैंने यहाँ पे नहीं छाना है, गुड़ काफ़ी क्लीन था इसके लिए। अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा खीर में, आप देखेंगे बहुत ही अच्छा कैरेमल कलर आ जाएगा जो कि देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। इस स्टेज पे चाहें तो आप इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे सिंपल ही रखा है क्योंकि ये खीर सिंपल ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। यहाँ पे हमारी गुड़ की खीर बनके पूरी तरह से तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो सिंपल दो तीन टिप आप फॉलो करेंगे तो गुड़ की खीर काफ़ी अच्छी बनेगी। पहला टिप तो ये है कि जब आप सिरप तैयार करते हैं तो जितना गुड़ ले रहे हैं उसका आधा पानी लीजिए और गुड़ के सिरप और खीर को पूरी तरह से ठंडी होने के बाद ही मिक्स कीजिए। तो आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छी खीर बनके तैयार होगी। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, क्रीमी, मलाईदार और बहुत ही ज़्यादा लाजवाब। तो इस रेसिपी को बिल्कुल इसी तरह से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। मेरे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी बाकी बनाई रेसिपीज़ को देखने के लिए स्क्रीन पे दिए लिंक्स पे क्लिक कीजिए और उसे भी लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए stay healthy, stay blessed and thank you for watching.